इसका तीन नमर देखिए, दोनों का एक ही अधार ये हो जाएगा आपका, क्यू आर, और एक ही समांतर के बीश ये दोनों ये तिर्बूज भी, और ये आपका समांतर चिर्बूज भी, इसी था ना जी, तो ये वह लिए देंगे, कि हां, आकृतियाँ, एक ही आधार और एक ही समांतर एक ही समांतर रिखाओं के बीच रिखाओं के बीच, इस्थित है, तो आधार कौन चा हो रहा है जी, हमनों लिख देंगे, कि आधार जो है न, आधार आपका क्यू आर हो जा रहा है, एक ही आधार क्यू आर इसका भी और इसका भी, और अगर मैं बात कुरूँ समांतर रिखाओं की, समांतर रिखाओं जो है, वह कौन कौन सी हो जो है, क्यू आर और पी एस, क्यू आर तथा पी एस हो जाएगा, समझ गए, चलिया,